डेखो अभी तक हम लोगों ने graph of quadratic expression में हम लोगों ने क्या और देखा हम लोगों ने देखा हमने फिस या हमने चार ग्राफ को देखा और उसमें पहले plus x square फिर minus x square फिर उसमें हमने shifting की shifting पर हमने देखा कि कैसे हम h के shifting करते हैं एच एंड के यारदा shifting points of x and y हाना तो यह shifting points होते थे हैंड के कितने से shift कर रहे हैं गर आपको चाहिए वो first quadrant पे चाहिए second quadrant पे चाहिए third quadrant पे चाहिए fourth quadrant कहीं पे भी हो हाना हमने अच्छेस देखा था हमने देखा था कि a greater than zero पे mouth opening upward parabola हो रहा था और mouth opening downward parabola हो रहा था किस पे a less than zero ठीक है हमने यह चीज़ देखी थी और इतनी ही चीज हमाई लिए important थी हना हमने यह चीज़ देखी अब जो हमने करने जा रहे हैं हम अपना finally अपना जो graph है उसको ड्रॉ करने जा रहे हैं मतलब y equals to a x square plus b x plus c को हम ड्रॉ करने जा रहे हैं जन्रल जो हमारा है ठीक है तो जन्रल जो quadratic हमारा expression है हम उसको देखने जा रहे हैं और यह है आपका मैं लिखने जा रहा हूं you have to draw the graph of y equals to a x square plus b x plus c ठीक है तो चलो तो यह आपको ऐसे ड्रॉ करना है ठीक है चलो और अब जो है तो आप सबसे पहले इसके वर्टेक्स पता करेंगे वर्टेक्स मतलब shifting points तो कैसे हम निकालेंगे वर्टेक्स shifting point तो एक जन्रल तरीका क्या होता है उस पे हम बात करेंगे तो पहले इसके वर्टेक्स निकालते हैं हना तो जो बहुत important है एक graph को ड्रॉ करने के लिए 50% जरूरत होती है आपके शिफ जो ये ए की ए पॉस्टिव है कि निगेटिव है ये मालूम होना चाहिए इसका 50% रोल होता है आपके लाटेक्स करें क्यों वर्टेक्स मालूम रहती है तो आप उसी के फिर अलॉंग आप बनाते हैं ग्राफ को ड्रॉ करते हैं ठीक है तो चलो हम से पहले इसके वर्टेक्स पता करते हैं तो चलो हम इसको कुछ इसी equation को अगर हम a को बाहर निकालें यहां से a को अगर हम बाहर निकालें तो यहां पे बोले x square प्लस ठेक है? तो यहां पे b upon a आएगा तो b upon a आएगा तो अगर 2 से multiply कर दें और यहां पे मैं लिखूं b upon 2a into 2a 2a और x ऐसे लिखो तो कुछ खराबी है क्या? कुछ खराबी है क्या? कुछ खराबी नहीं है कि 2 से 2 cancel हो जाएगा और b upon a मिलेगा और यहां बाहर निकालें इसलिए upon में यहां रहा प्लस यहां पे अगर हम चाहें तो b square upon 4a square 4a square से plus minus कर दें b square upon 4a square मैं ऐसा लिख सकता हूँ ऐसा लिख सकता हूँ ऐसा लिखने की मिले ज्यादत है क्योंकि यह दोनों कटके 0 हो रहे है तो इसको मैं ऐसे अभी लिख ले रहा हूँ क्योंकि हमको एक formula बनाना एक identity बनानी है ठीक है तो चलो और फिर यह जो आपका c upon a c upon a ठीक चलो अब देखो अगर इस पे हम अगर और आगे लेके चलें तो यहाँ पे formula जनरेट हो रहा है x plus b upon 2a का ठीक है तो चलो a को बाहर रखते हैं अभी x plus b upon 2a का whole square ठीक और फिर plus में आपको मिल रहा है अगर b square upon 4a square को plus c upon a करेंगे तो 4a square जब उधर जाएगा तो a से एक एंसील लेते एक एक एंसील लेगा तो मिलेगा आपका 4ac 4ac जब इन दोनों को आप इसका minus b square upon 4a square को जब plus करेंगे इसके साथ c upon a के साथ तो आपको मिलेगा 4ac और ये मिल जाएगा minus b square और ये आपको मिलेगा upon पे 4a square upon पे मिलेगा 4a square ठीक है चलो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है चलो और अगर यहां से देखें और a को अंदर थोड़ा सा हम ले जाएं तो ये a हमारा यहां पे है और x plus b upon 2a का होल square प्लस यहां पे अगर मैं चाहूं तो अगर एक को अंदर ले जाऊंगो तो एक a cancel हो जाएगा एक a cancel हो गया तो एक a cancel हो गया तो यह यहां पे बचेगा 4ac minus b square upon 4a ठीक है चलो आपको कुछ ऐसे मिलेगा ठीक है अब यहां पे हम shifting point की ओड़ जाएंगे हम shifting point कैसे देखते थे हम उस चीज पे बात करेंगे किस प्रकार हम shifting point देखते थे हना कि एगर कोई shift हो रहा x पे और y पे तो क्या उसके हम points shifting points लिखते थे जिसको हम vertex बोलते हैं अब हम वही final लिखने जा रहे हैं हना अगर general मैंने थोड़ा सा इसको और अच्छे से कर देता हूँ तो आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा तो अगर अगर हम इसको इधर ले आएं y minus 4ac minus b square upon 4a ठीक है अगर इसको हम ऐसे करें इस चीज को हम ऐसे करें हना और इसका square करें square का है करना है ठीक है चलो तो यह कुछ ऐसे हो गया हना इसको अगर हम चाहें तो कुछ ऐसे लिख ले ठीक equals to यह a हना और इसको चाहें तो हम कुछ ऐसे लिख सकते हैं x minus minus of b upon 2a क्योंकि जो हमारा जो हमारा general form था हमारा हना जब हम shifting को निकालते हैं तो मारा general form होता है कुछ ऐसे होता है क्या y minus k y minus k equals to x यह square था ना यहाँ पर तो यह square कर लो ठीक है x minus h का whole square हना इस form का कुछ होता है मतलब minus यहाँ पर होता है तो sign तो हमने इसको ऐसे कर लिए कि minus minus plus हो ही जाएगा तो यह हमारा general form होता है हना general form ऐसे होता है shifting का तो हमने ऐसे इसको कर लिया हना कोई गर equation भी दी हो तो हमको इस form में लेके आना है पहले और उसके shifting point पता लगाने है then आप then you are able to draw the graph of any equation any quadratic expression ठीक है चलो तो आपको सबसे पहले क्या करना है अब यहाँ पे यहाँ पे आपको सामने सामने दिखाई दे रहा है कि इसके जो vertex है तो I am going to write here the vertex of the quadratic expression तेखो यह vertex इसको आप बोलते हैं shifting point तो मैं यहाँ पे vertex बोल रहा हूँ हना तो आप यहाँ पे अगर vertex को अगर यहाँ पे देखें तो आपको जो vertex मिलेगी वो मिल रही है X minus बी अपॉन 2A minus b upon 2A तो यह आपको जो vertex मिल रही है वो है minus b upon 2A और y पे जो shifting आपको मिल रही है हना तो वो मिल रही है 4ac minus b square upon 4A 4ac minus b square upon 4a यह आपके vertex हुई very very important बहुत ज़्यादा important है यह आपको मालूम होना चाहिए यह आपको मालूम होना चाहिए तभी आप quadratic expression के graph में अपनी पकड बना पाएंगे ठेक है तो यह आपको मालूम होना चाहिए this is the vertex किताबों में कूछ ऐसे भी डिया होता है इसको इस vertex को किताबों में कुछ ऐसे भी डिया होता है इस punto को vertex को कुछ किताबों में और आप ऐसे भी बोल सकते हैं minus b upon 2a और यह basically है क्या अगर इसका minus sin बाहर निकाल दो तो इह discriminant है तो यह minus d upon 4a तो यह है जो आप सुनते आ रहे हैं देखते आ रहे हैं वो चीज यह है उसको हमने ऐसे निकाला shifting points से हमने general तरीके से shifting points से compare किया और h और k जो points आए तो अब आप किसी भी equation को directly draw कर सकते हैं यहां से अब किसी भी expression को किसी भी quadratic expression को यहां से directly draw कर सकते हैं directly किसी भी quadratic का graph आप यहां से बना सकते हैं ठीक है तो अब हमने यहां पे क्या देखा हमने यहां पे कुछ ज़्यादा नहीं देखा हमने जो देखा वो यही देखा कि इसके जो vertex आए हना वो i minus b upon 2a minus d upon 4a हना और यह बहुत important है हना 5 star लगा लो इसको रटा मार लो इसको रट लो रट लो माइनस b upon 2a minus d upon 4a हना माइनस d upon 4e हना तो इसको आप रट लीजिए इसको आप रट लीजिए बहुत ज़्यादा important है हना यह बहुत ज़्यादा important है अच्छा तो अब हम यहां से directly कोई भी graph ड्रा कर सकते हैं यहां पर दिया हुआ है आपको ड्रा करना है y equals 2 minus 3x square minus x minus 1 तो यहां से आपको करना कुछ नहीं है बस आपको यहां पर देखना है कि जो यह a की value है a की value है वो क्या आ रही है minus 3x square मतलब minus 3 है मतलब की less than 0 है less than 0 है मतलब जो graph आपका बनेगा वो mouth opening downward बनेगा mouth opening downward बनेगा चलो अगर हम vertex जो हमने निकाले थे तो vertex हमारे क्या आये थे vertex v को denote करते है वर्टेक्स से और जो हमारे vertex आये थे वो vertex क्या बन रहे थे minus b upon 2a और minus d upon 4a ठीक यह हमारे vertex थे these are the vertex और यहां पे जो b है a है देखो यहां पे जो a है वो है minus 3 और b है वो है minus 1 ठीक वो है minus 1 ठीक है तो अब आपको यहां पे क्या करना है यहां पे क्या करना है आपको रख देना है इस पे तो जब रख दोगे vertex पे vertex पे रख दोगे तो रख देते हैं इसका vertex निकल आएगा minus b minus 1 अगर रखोगे अगर minus 1 अगर minus 1 इधर रखोगे और 2a minus 3 रखोगे तो आपका आजाएगा यहां पे जो आपको final expression आजाएगा यह आजाएगा minus देखो यहां पे जब minus 1 रखोगे तो minus 1 minus plus हो जाएगा और जब 3 रखोगे minus 3 तो minus 6 आजाएगा तो 1 upon minus of 1 upon 6 और यहां पे जो आजाएगा यहां पे आजाएगा 4ac minus b square upon 4a तो यहां पे 4ac तो 4 into minus minus plus हो जाएगा ac पे है ना दोनों पे minus sign है 3 तो 3 minus b पे क्या value है 1 और a पे क्या है minus 3 दी तो minus 12 minus 12 तो मतलब कि आपको जो value मिलेगी 4 value मिलेगी ठीक है तो चलो यहाँ पर हम इसको draw करने जा रहे हैं इसको हम draw करने जा रहे हैं हना इसको हम draw करने जा रहे हैं B equals to minus 1 ठीक है B minus 1 था A minus 3 था C minus 1 है हना value बरोबर put की यह नाम लोग चलो ठीक है minus 1 upon 6 और minus 11 upon 12 हना तो यह हमको मिला minus 11 upon 12 मतलब हमको fourth quadrant third quadrant पे जाना पड़ेगा मतलब third quadrant पे हमको जाना पड़ेगा यह तो confirm बात है third quadrant पे जाना पड़ेगा यह तो confirm बात है और third quadrant हमारा कुछ यह हो गया ठीक यह हो गया third quadrant minus minus से दोनों ठीक है तो कुछ यहाँ पे होगा minus 11 by 12 और minus 1 upon 6 आपका कुछ यहाँ पे बनेंगे है ना तो यह मैं एक rough sketch draw कर रहा हूं minus 1 upon 6 minus 11 by 12 टेक यह हम rough sketch draw कर रहे हैं यहाँ पे ठीक है तो चलो और यहाँ पे एक चीज देखो यहाँ पे a की value less than 0 है a की value less than 0 है मतलब जो mouth opening जो होगी आपके parabola की वो downward होगी ठीक है तो अगर इसका rough sketch अगर हम देखना चाहें तो rough sketch हमारा graph कुछ ऐसे बनेगा ठीक कुछ ऐसे बनेगा यह हमारा main point है ठीक है तो चलो यह हमारा vertex पे हमने इसको draw कर दिया ठीक है यह हमारा graph बन गया अच्छा बहुत लोग के mind में आ रहा होगा sir यह point निकाल सकते हैं क्या यह point निकाल सकते हैं क्या बिलकुल निकाल सकते हो बाई बिलकुल निकाल सकते हो कैसे यह point किस पे हैं y-axis पे है यह point this is your this is y-axis and this is x-axis ठीक है तो यह y-axis पे यह point है तो यहां से आप बिलकुल निकाल सकते हो क्या निकाल सकते हो कि y-axis पे x-0 होगा y axis पे x 0 होगा तो यहाँ पे put कर दो y axis पे x 0 तो जब y axis पे x 0 होगा तो आपको इसके point निकल आएगा 0 put कर दो तो यह 0 0 तो यहाँ से जो आपको value मिलेगी y की वो मिलेगी minus 1 मतलब कि आपके यहाँ point निकल आया और point क्या हो गया minus 0 minus 1 0 minus 1 आपका जो point निकल के आया वो 0 minus 1 हो गया ठीक है चलो इतनी बात आप लोग के समझ में आ गई ठीक है चलो तो यह आपका finally आप कोई भी graph draw कर सकते हैं कोई भी graph draw कर सकते हैं quadratic expression का दिया हुआ है तो आप simply उसका vertex निकालेंगे उसका vertex निकालेंगे vertex को आप minus b upon 2a और minus d upon 4a से संबोधित करेंगे मतलब यही आपका vertex है यह बहुत important है यह point जो मैंने आपको बताया है यह बहुत important है vertex आपको मालू होना चाहिए और आपको simple सा मालू होना चाहिए a less than 0, a greater than 0 mouth opening upward, mouth opening downward इसके बारे में आपको idea होना चाहिए आपको vertex निकालते आना चाहिए बस, vertex बुले तो shifting point यह निकालते आना चाहिए बस, और कुछ नहीं आप कोई भी graph draw कर सकते है ठीक है, चलो तो अब next lecture में हम और चीजों को इसमें बढ़ेंगे है ना और चीजों को समझेंगे अच्छे से हना, और भी जो इसकी point से उनको समझेंगे और then question करेंगे, ठीक है तो कैसी लगे वीडियो, आप वीडियो को like कीजिए, share कीजिए, चैनल को subscribe कीजिए, हना, और जो भी आपके queries हो, हना, उनको comment कीजिए, हना, definitely उसका answer दिये जाएगा, so thank you